हेलो दोस्तों, तो कैसे हैं आप सब? एक बार फिर स्वागत है। तो आप लोग क्लास सही चल रही होगी। हम लोग क्लास ले रहे थे Biology के, ठीक है। अभी तो Biology का सेगमेंट कराए हुए हैं। अभी हम Biology में बहुत सारे कोशिकाओं को पढ़ लिए थे। आज हम एक कोशिका के एक भाग को, जो कि एक भाग है golgi body, तो गॉल्जीकाय जिसे कहते हैं, तो गॉल्जीकाय को लेकर आए हुए हैं, जो कि आप लोग संरचना, गॉल्जीकाय की संरचना है, जितने भी संरचनाओं में भाग देख रहे हैं, हम उन सभी संरचनाओं के बारे में जानकार जानकारी लेंगे। क्या क्या कार्य है गॉल्जीकाय का, क्या कार्य है गॉल्जीकाय, किस नाम से जानते हैं और खोज किसके द्वारा किया गया था, ठीक है। तो स्टार्ट करते हैं हम। गॉल्जीकाय को इसे स्रावी कोशिका भी कहा जाता है, इसे स्रावी कोशिका भी कोशिका भी कहा जाता है। स्रावी कोशिका क्यों कहा जाता है? क्योंकि यह स्रावण का कार्य करती है, क्योंकि यह स्रावण का कार्य करती है, ठीक है, इसीलिए स्रावी कोशिका कहते हैं, ठीक है। और देखिए अगला, सबसे पहले इसकी खोज सी गोल्जी नामक, सबसे पहले इसकी खोज सी गोल्जी नामक वैज्ञानिक द्वारा, सबसे पहली इसकी खोज सी गोल्जी नामक वैज्ञानिक द्वारा उल्लू की तंत्रिका कोशिका में की गई थी। उल्लू के द्वारा, उल्लू के तंत्रिका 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 कोशिका में की गई थी, ठीक है। हमने क्या कहा, हम गॉल्जीकाय को हम स्रावी कोशिका भी कहते हैं, जो कि क्योंकि ये स्रावण का कार्य करती है और अन्य कार्य भी देखेंगे आगे चलकर। और इसकी खोज सी गोल्जी नामक वैज्ञानिक द्वारा उल्लू की तंत्रिका कोशिका में की गई, ठीक है। तो अब इसके अन्य नाम, इसके कुछ और अन्य नाम भी हैं, अन्य नाम को देख लें, जो कि कहीं कहीं आपको एग्जाम में दे दे कि, कि अब पूछ ले कि स्रावण कोशिका के नाम से क्या जानते हैं, गॉल्जीकाय ना देकर क्या किया, गोल्जी उपकरण दे दिया, ठीक है, गोल्जी उपकरण, ये भी एक अन्य नाम है इसका। अब एक गोल्जी उपकरण ना देकर गोल्जी सम्मिश्रा दे दिया, गोल्जी सम्मिश्रा, ठीक है। गोल्जी सम्मिश्रा न देकर यह बेकर्स बॉडी दे दिया, इसे हम बेकर्स बॉडी के नाम से भी जानते हैं। इसके और एक एक दो और अन्य नाम है, देख लेते हैं हम इसे एडियोसोम और एक और अन्य नाम से जो कि हम लोग लाइपोकॉर्निया, ठीक है, लाइपोकॉन्ड्रिया, लाइपोकॉन्ड्रिया, ठीक है। तो हमने जान लिया कि इसके अन्य नाम है गोल्जी उपकरण कहते हैं, गोल्जी सम्मिश्रा कहते हैं, ठीक है, और बेकर्स बॉडी भी कहते हैं, एडियोसोम भी कहते हैं, लाइपोकॉर्निया भी कहते हैं। हम इसे स्रावी कोशिका भी कहते हैं क्योंकि यह स्रावण का कार्य करती है। इसकी खोज सी गोल्जी नामक वैज्ञानिक ने उल्लू की तंत्रिया में खोज की थी, ठीक है, पहली बार। और साथ ही अब देखते हैं हम लोग आगे इसे मिटाते हैं, हम इसे लिख लीजिए, पेन और कॉपी लेकर बैठे रहिए, ठीक है, समझते रहिए, जब समझ कर तुरंत टाइम मिलता है लिख लीजिए, लिख लिया कीजिए। और कुछ ऐसे शब्द हैं जो आपकी लिखवाई नहीं जाएगी, जो लिखी नहीं जाएगी बोर्ड पर, हम जुबान से बोल दी जाती है, आपको लगे इंपॉर्टेंट है उसे उतार लिया कीजिएगा, ठीक है। लेकिन ऐसा तो होगा नहीं, जितना कोशिश करेंगे उतना हम आप लोगों को पांडुलिपियाँ तैयार करवा दें, क्योंकि बच्चे सबको पांडुलिपि तैयार करने में अच्छा लगता है, तो वही देखना है ना। अब देखिए गोल्जी काय को हम लोग पेलियोमॉर्फिक, पेलियोमॉर्फिक उपकरण के नाम से भी कोशिकांग कहते हैं, ठीक है। गोल्जी काय को मॉर्फिक कोशिकांग कहते हैं, कोशिकांग, कोशिकांग कहते हैं। क्यों? क्योंकि ये अलग-अलग कोशिकाओं में इसकी संरचना अलग-अलग होती है, क्योंकि, क्योंकि अलग-अलग कोशिकाओं में, क्योंकि अलग-अलग कोशिकाओं में इसकी संरचना, इसकी संरचना अलग-अलग होती है, ठीक है, हम इसे पोलियोमॉर्फिक कहते हैं। क्यों? क्योंकि पॉलीमॉर्फिक कोशिकांग कहते हैं क्योंकि इसकी जो संरचना है अलग अलग कोशिकाओं में अलग अलग होती है। किसकी? गोल्जीकाय की। अब अगला पॉइंट है, ये क्या होता है कि जैसे कि हमने कोशिका का टाइप टाइप पढ़ते, कोशिका के भाग पढ़े थे, जो कि मुख्यतः प्रोकैरियोटिक और यूकैरियोटिक कोशिका को देखा जाता है। तो ये क्या होते हैं, प्रोकैरियोटिक कोशिका में नहीं पाए जाते हैं। क्या होते हैं? प्रोकैरियोटिक कोशिका में कोशिका में नहीं पाए जाते, एब्सेंट होते हैं, ठीक है, नहीं पाए जाते हैं। और देखिए यूकैरियोटिक कोशिका में उपस्थित होते हैं, यूकैरियोटिक कोशिका में उपस्थित होते हैं, ठीक है। ये हुआ हमारा कि जो कहा जा रहा है कि ये प्रोकैरियोटिक कोशिका में नहीं पाए जाते हैं, वहीं यूकैरियोटिक कोशिका में उपस्थित होते हैं। अब देखते हैं अपवाद में गोल्जीकाय अनुपस्थित, मतलब किन किन अपवादों में क्या होते हैं, कुछ अपवाद हैं जो कि कहाँ कहाँ उपस्थित होते हैं, ठीक है। अनुपस्थित, जैसे कि हम लोग देख सकते हैं, पहला मानव के आरबीसी, मानव आरबीसी में, दूसरा चालनी नलिकाएं, एक प्लांट का पादप की भाग है, पादप कोशिका के भाग है, चालनी नलिकाएं। उसके बाद तीसरी आती है कवकों में, ठीक है, और इसी तरह से बहुत सारे कुछ अन्य भी हैं, ठीक है। ये हुए, इनमें क्या होते हैं, एक अपवाद में आते हैं। पादप एवं जंतु में गोल्जीकाय उपस्थित होते हैं, पादप एवं जंतु में उपस्थित गोल्जीकाय, गोल्जी उपस्थित होते हैं, ठीक है, शॉर्टकट लिख दे रहे हैं, उपस्थित प्रेजेंट होते हैं, ठीक है। वहीं क्या होता है कि पादपों के गोल्जीकाय को डाइक्टोसोम कहते हैं। पादपों के पादपों के पादपों के गोल्जीकाय को गोल्जीकाय को डाइक्टोस डाइक्टोसोम कहते हैं, ठीक है। अब देखिए क्या है, GOLGIBODY को पोलियोमॉर्फिक कहते हैं। क्यों पोलियोमॉर्फिक कोशिकाएं इसलिए कहते हैं क्योंकि अलग अलग कोशिकाओं में इसकी संरचना क्या होती है, अलग अलग होती है। एक क्या होती है, प्रोकैरियोटिक कोशिका में नहीं पाई जाती, eukaryotic कोशिका में पाए जाते हैं, जो कि अपवाद में मानव आरबीसी, चलानी नलिकाएं और कवकों में, और पादप पादप में एवं जंतु कोशिकाओं में उपस्थित होते हैं। वहीं पादपों के GOLGIBODY को हम लोग डिक्टियोसोम कहते हैं, ठीक है। अब आगे चलते हैं, इसे मिटाते हैं, लिख लीजिए इसे। हम लोग बहुत इसको थोड़ा फास्ट लेकर चलेंगे क्योंकि क्या है कि इसमें सिर्फ फैक्चुअल चीज़ें हैं। अब फैक्चुअल चीज़ें हैं तो हम लोग बहुत सारी इसे चीज़ याद करनी पड़ेगी, ठीक है। अब देखिए, अब देखिए क्या कहा जा रहा है, GOLGIBODY किन किन घटकों से मिलकर बना है ना। तो क्या होता है GOLGIBODY, GOLGIBODY क्या होता है, सभी चीज़ों का निर्माण अलग अलग चीज़ों से हुआ है। तो वही पूछा जा रहा है GOLGIBODY का निर्माण किन किन घटकों से हुआ है, किन किन घटकों से हुआ है, से हुआ है, ठीक है। तो पहले हम इसको जान लें कि GOLGIBODY निम्नलिखित तीन घटकों से मिलकर बना है, ठीक है। GOLGIBODY निम्नलिखित निम्नलिखित तीन घटकों से, निम्नलिखित तीन घटकों से, तीन घटकों से। एक को कहते हैं हम लोग सिस्टर्नी, जो कि हम लोग देख सकते हैं यहाँ पर सिस्टर्नी। एक को कहते हैं पुटिकाएं, देख पुटिकाएं, एक को कहते हैं नलिकाएं, ठीक है। पहला सिस्टर्नी, दूसरे को हम लोग कहते हैं पुटिकाएं, और तीसरे को कहते हैं हम लोग नलिकाएं, ठीक है। अब ये हुए। अब हम जानते हैं कि तीन घटकों से मिलकर बना है, तो हम लोग जानते हैं सिस्टर्नी क्या है, पुटिकाएं क्या है और नलिकाएं क्या है। इन सभी को चीज़ों को देखेंगे सिस्टर्नी में क्या क्या कार्य है, सिस्टर्नी में क्या चीज़ उपस्थित है और किस चीज़ से निर्माण हुआ रहता है, ठीक है। तो इसे मिटाते हैं हम लोग, आगे चलते हैं। सिस्टर्नी देखिए, एम है सिस्टर्नी, ठीक है।
ये क्या कर रहा है कि इसकी जो है, इसकी थैले सदृश रचना होती है, इसकी थैले की रचना सदृश होती है, इसकी इसकी थैले सदृश होती हैं। ठीक है, दिखाई दे रहा है ना, कोई दिक्कत दिखाई नहीं दे रहा तो कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताइएगा। ठीक है, उसको थोड़ा क्या है कैमरे में दिक्कत है तो धीरे धीरे व्यवस्था अच्छी तरह से हो जाएगी, और आवाज़ भी आपको लोगों को गड़बड़ हो तो बताइएगा। ठीक है, और समय लगेगा थोड़ा टाइम। यह क्या है, अशाखित होती है, यह अशाखित होती है, और साथ ही ये क्या होते हैं, ये सिस्टर्नी के ऊपर एक विन्यासित होते हैं। चाहे हम एक और लिख दें, इसमें इसमें दो झिल्ली होती है, दो झिल्ली होती है, और साथ ही हम कह सकते हैं सिस्टर्नी एक से एक के ऊपर एक, एक, एक के ऊपर एक विन्यासित होते हैं, एक के ऊपर एक विन्यासित विन्यासित होते हैं। देख सकते हैं जो हमारे सिस्टर्नी है, जो कि हम देख सकते हैं एक के ऊपर एक क्या है, सब विन्यासित हैं। ठीक है, सिस्टर्नी क्या है, एक के ऊपर सब क्या है, विन्यासित हैं। और एक बता दें, एक गोल्जी उपकरण, एक गोल्जी उपकरण, एक गोल्जी उपकरण के पादप कोशिका में तीन से सात सिस्टर्नी उपस्थित होते हैं। एक गोल्जी उपकरण के पादप कोशिका में, एक गोल्जी उपकरण के पादप कोशिका में, पादप कोशिका में तीन से सात सिस्टर्न उपस्थित होते हैं, उपस्थित होते हैं। ठीक है, अब और अगला पॉइंट, इसमें क्या होता है, पारदर्शी द्रव्य भरा रहता है, पारदर्शी, इसमें पारदर्शी द्रव्य भरा रहता है। ठीक है, अब अगला पॉइंट है कि जो सतह कोशिका, इसे लिख लीजिए, अगले पॉइंट हम आगे से लिखाएंगे। ठीक है, इसे लिख लीजिए पहले, इसे मिटाना पड़ेगा। ठीक है, मिटाते हैं।
सिस्टर्नी चल रही है, ठीक है। अभी जो पादप कोशिका, जो सतह कोशिका झिल्ली की ओर, जो सतह कोशिका, जो सतह कोशिका झिल्ली की ओर, झिल्ली की ओर क्या कर रहा है, जो सतह कोशिका झिल्ली की ओर स्थित है, वह सतह कोशिका झिल्ली की ओर स्थित है, स्थित है, वह सतह कोशिका, वह सतह कोशिका झिल्ली की ओर स्थित है, वह सतह कोशिका, वह सतह अवतल होती है, वह सतह अवतल होती है, अवतल होती है, ठीक है। क्या कहा जा रहा है कि कह रहा है कि जो सतह कोशिका, जो सतह कोशिका झिल्ली की ओर, झिल्ली की ओर स्थित होती है वह अवतल होती है। इस अवतल सतह को अवतल होती है, इस अवतल सतह को, इस अवतल सतह को ट्रांस, हम इस अवतल सतह को ट्रांस एंड मैच्योरिंग फेस कहते हैं। इस अवतल सतह को ट्रांस एवं मैच्योरिंग फेस कहते हैं, ट्रांस और मैच्योरिंग, मैच्योरिंग फेस कहते हैं, ठीक है। ये हुआ हमारा। अब अगला पॉइंट है इसकी दूसरी सतह केंद्रक की, इसकी पहली सतह, इसकी दूसरी सतह केंद्रक की, इसकी दूसरी सतह केंद्रक की, इसकी दूसरी सतह केंद्रक की ओर स्थित है, केंद्रक की ओर स्थित है, स्थित है, वह, वह उत्तल होती है, उत्तल होती है। उसे, उस उत्तल सतह को, उत्तल होती है, उस उत्तल सतह को, उत्तल सतह को शीश या परफिंग एसिड कहते हैं, शीश और फॉर्मिंग, फॉर्मिंग फेस कहते हैं, शीश और फॉर्मिंग फेस कहते हैं। ठीक है, अब देखिए क्या कह रहा है कि जो सतह, जो सतह कोशिका के झिल्ली की ओर, क्या है, कोशिका के झिल्ली की ओर स्थित होती है, तो स्थित होती है, अवतल होती है। क्या होता है अवतल, क्या होता है, धंसा हुआ होता है, अवतल होती है, तो उसे हम ट्रांस और मैच्योरिंग फेस कहते हैं। क्या है, ट्रांस और मैच्योरिंग फेस कहते हैं। वहीं क्या कह रहा है, वहीं जो सतह उत्तल होती है, जो कि उभरा हुआ भाग होता है, उसे हम क्या कहते हैं कि वो क्या सतह होती है, उसे हम शीश या फॉर्मिंग फेस कहते हैं, फॉर्मिंग अवस्था कहते हैं। ठीक है, तो ये चीज़ हुआ। अब हम लोग जानेंगे कि शीश के स्थान से, शीश के स्थान से पदार्थ की पुटिकाएं, शीश के स्थान से पदार्थ की पुटिकाएं भीतर प्रवेश करती हैं, उन पदार्थों का रासायनिक, उन पदार्थों का रासायनिक रूपांतरण होता है, फिर उनके पुटिकाएं उन पदार्थों की कोशिका से बाहर मुक्त हो जाती हैं। ठीक है, तो हम लोग देखेंगे, इसको लिख लीजिए पहले, चाहे नीचे लिख देते हैं नोट में। ठीक है, यहीं पर ये कहा जा रहा है कि शीश, जो कि शीश यहाँ पर, ठीक है, शीश के स्थान से पदार्थ या पुटिकाएं, या पुटिकाएं शीश का रासायनिक, शीश का रासायनिक शीश से भीतर, नहीं सॉरी, शीश से भीतर प्रवेश करते हैं, प्रवेश करते हैं, प्रवेश करते हैं, उन पदार्थों का, उन, उन पदार्थों का रासायनिक रूपांतरण, उन पदार्थों का रासायनिक रूपांतरण, उन पदार्थों का रासायनिक रूपांतरण होता है, फिर उसके, होता है, फिर उसके, फिर, फिर उसके बाद पुटिकाओं उन पदार्थों का, फिर उसके बाद पुटिकाएं उन पदार्थों का उन पदार्थों का उन पदार्थों को कोशिका से बाहर मुक्त कर देती है, कोशिका से बाहर मुक्त कर देती है। ठीक है, कहने का मतलब ये हुआ, कहा जाए कि शीर्ष के स्थान से पदार्थ या पुटिकाएं शीर्ष से भीतर प्रवेश करते हैं। शीर्ष के स्थान से पदार्थ या पुटिकाएं क्या करते हैं, भीतर प्रवेश करते हैं। उन पदार्थों का रासायनिक रूपांतरण होता है। क्या होता है, उन पदार्थों का रासायनिक रूपांतरण। फिर उसके बाद पुटिकाएं उन पदार्थों को कोशिका से बाहर मुक्त कर देती है। मतलब कि यहाँ से क्या करती है, पुटिकाएं यहाँ से क्या करती है, बाहर मुक्त कर देती है। ठीक है, यह हुआ हमारा सिस्टर्नी। सिस्टर्नी के बारे में जान लिया हम लोग। अब हम लोग जानते हैं अगला फेस है, क्या है अगला फेस है, सिस्टर्नी जानिए, पुटिकाएं। पुटिकाएं के बारे में हम जानेंगे। ठीक है, इसे लिख लीजिए पहले, इसे मिटाते हैं थोड़ा, तुमने टुकिएगा थोड़ा थोड़ा इंक हम लोग डालने, थोड़ा उतनी अच्छी तरह से चल नहीं पा रही है। तो देखिए क्लास कीजिए, अच्छे से समझिए, जो चीज़ न समझ में आए बार बार पूछिए। ठीक है, क्योंकि क्या है कि आप लोग इतना देखिए समझने का चीज़ ज़्यादा समझ, एक से बार बार प्रैक्टिस करने की चीज़ है। जब तक एक चीज़ याद करना पड़ता है चीज़ को, क्योंकि एक एक कैलकुलेशन क्या है, कैलकुलेशन नहीं है कि हम इसे कैलकुलेशन करना सीख गए तो याद हो गया। इसे मीनिंग से लेकर हर चीज़ याद रखनी पड़ती है कि कहीं मिस्टेक ना हो जाए। इस बात को ध्यान रखिएगा, दिमाग में बैठा लीजिएगा। ठीक है, अब ऐसे मिटाते हैं। अब देखते हैं पुटिकाएं। ठीक है, अन्य घटक पुटिकाएं हैं। पुटिकाएं के बारे में देखते हैं हम लोग। इसे हम पूरी तरह से मिटा देते हैं। पुटिकाएं, ठीक है, इसे इंग्लिश में वेसिकल्स कहते हैं। इसकी रचना गोलाकार होती है, इसकी रचना गोलाकार होती है और इसकी क्या होता है कि इसके अंदर कई सारे पदार्थ भरे रहते हैं, इसके अंदर कई सारे लिक्विड पदार्थ भरे रहते हैं, इसके अंदर कई सारे पदार्थ पदार्थ भरे रहते हैं। ठीक है, और अगला पॉइंट कि नलिकाओं नलिकाओं के मुकुलन की पुटिकाएं बनाती है, नलिकाओं के मुकुलन की मुकुलन से पुटिकाएं बनती है। नलिकाओं के बडिंग, जिसे मुकुलन को नलिकाओं के मुकुलन से मुकुलन जिसे हम इंग्लिश में बडिंग कहते हैं, बडिंग से से पुटिकाएं बनती हैं। ठीक है, मतलब कहने का बात यह हुआ कि इसकी रचना क्या होती है, गोलाकार होती है, इसमें इसके अंदर कई सारे लिपिड पदार्थ भरे होते हैं और तथा इसकी जो संरचना है नलिकाओं के मुकुलन से मतलब बडिंग से क्या होता है, पुटिकाएं का निर्माण होता है। ठीक है, इतना हुआ पुटिकाओं के बारे में। अब हम लेते हैं नलिकाएं, अन्य घटक और लास्ट घटक क्या है, नलिकाएं। हम इस इंग्लिश में कहते हैं ट्यूबुल्स, ट्यूबुलस, ट्यूबुलस। ठीक है, क्या है एक क्या है कि नलिकाएं परिधि पर उपस्थित रहती हैं। अरे डायग्राम तो मिटा दिए, नहीं देख लेते हैं हम लोग। नलिकाएं नलिकाएं परिधि पर पर उपस्थित रहती हैं, उपस्थित रहती हैं। क्या होता है, इनका उपस्थिति कहाँ पर होती है, परिधि पर होती है। साथ ही नलिकाएं सिस्टर्नी से संबंधित रहती है। नलिकाएं क्या होता है, सिस्टर्नी जो था, सिस्टर्नी भाग था, घटक था, उससे क्या होता है, इनसे जुड़ा रहता है। नलिकाएं सिस्टर्नी से से संबंधित होती है, संबंधित होती है, होती है। ये हुआ हमारा ये घटक देख लिए, पुटिकाएं, नलिकाएं और सिस्टर्नी, तीनों घटक देख लिए। अब हमारा आता है function of Golgi body. Golgi body के कार्य क्या क्या है, इसे लिख लीजिए। अब हम देखते हैं function of golgi body.
ठीक है, अब क्या है फंक्शन से कार्य देखते हैं। पहला क्या है, golgi body स्त्रावण का कार्य करती है। क्या करती है? स्त्रावण का कार्य करती है। golgi body स्त्रावण का कार्य करती है। ठीक है, और अगला पॉइंट है कि कई सारे कोशिकाओं हैं जो golgi body में बाहर रहते हैं, बाहर कई सारी कोशिकाएं हैं, कई सारे कोशिका है जो गोल्जीकाय से बाहर जाते हैं। कई सारे कई सारे कई सारे कोशिका हैं, सारे कोशिका हैं जो गोल्जीकाय से काय से बाहर जाते हैं। ठीक है, अभी हुआ अगला पॉइंट। अगला पॉइंट क्या कर रहा है, अगला पॉइंट हम लोग जानेंगे ये क्या चीज़ है कि एक पॉइंट छूट गया था सिस्टर्नी के अंदर, देखिए नोट में लिख लीजिएगा यहाँ पर, ठीक है। सिस्टर्नी के अंदर ग्लाई ग्लाइकोसिलेशन प्रक्रिया होती है, ग्लाइकोसिलेशन प्रक्रिया होती है जिससे ग्लूकोज, प्रोटीन एवं लिपिड होता है और उस एवं ग्लाइकोप्रोटीन और ग्लाइलिपिड में परिवर्तित हो जाती है। जैसे कि हमने क्या कहा, ग्लाइकोसिलेशन की प्रक्रिया होने के बाद क्या होता है, ग्लाइकोप्रोटीन और ग्लाइलिपिड में क्या हो जाती है, परिवर्तित हो जाती है। ठीक है, अब अगला देखते हैं हम लोग गोल्जीकाय एक कार्य। गोल्जीकाय के अंदर कई सारे पदार्थों का, गोल्जीकाय के अंदर, गोल्जीकाय के अंदर कई सारे पदार्थों का, कई सारे पदार्थों का संग्रहित होता है। पैकेजिंग कहते हैं जिसे, संग्रहित होता है। अब अगला पॉइंट कर रहा है कोशिका पट्टी का निर्माण गोल्जीकाय से होता है। कोशिका पट्टी का निर्माण, पट्टी का निर्माण गोल्जीकाय से होता है। निर्माण गोल्जीकाय से होता है। ठीक है, अब देखिए क्या कर रहा है कि हम लोग समझ लेते हैं कि golgi body स्तरण कार्य करती है। कई सारे इसके कोशिकांग हैं जो गोल्जीकाय से बाहर पाए जाते हैं तथा गोल्जीकाय के अंदर कई सारे पदार्थ संग्रहित होते हैं जो कि हम इसे पैकेजिंग कहते हैं, पैकेजिंग प्रक्रिया होती है। और कोशिका पट्टी जो होती है, कोशिका की जो पट्टियाँ होती है, ये निर्माण किससे होता है, वो गोल्जीकाय से ही होता है। और बता दें शुक्राणु के, शुक्राणु के टिप जो ऊपरी भाग होती है, टिप और एवं एक्रोसोम, टिप एवं एक्रोसोम का निर्माण, का निर्माण golgi body से होता है, golgi body से होता है। और आपको आगे बता दें पॉइंट कि एक क्या हुआ, जो शुक्राणु के टिप जो ऊपरी भाग होती है वो किससे होता है, गोल्जी से, गोल्जीकाय से ही निर्माण होता है। और आपको बता दें कोशिका भित्ति हेमिसेलुलोज होता है जिसका निर्माण गोल्जीकाय से होता है। कोशिका भित्ति क्या होती है, हेमिसेलुलोज होती है जिसका निर्माण भी किससे होता है, गोल्जीकाय से होती हो, ही होती है। कई सारे तो हमने देखी कोशिका झिल्ली में स्थित कार्बोहाइड्रेट, कार्बोहाइड्रेट का निर्माण भी गोल्जीकाय से होता है। कोशिका झिल्ली में उपस्थित, कोशिका झिल्ली में उपस्थित, आपको दिखाई दे रहा होगा, नीचे देख ले थोड़ा, हाँ, कोशिका झिल्ली में उपस्थित, कोशिका, कोशिका झिल्ली में उपस्थित, झिल्ली में उपस्थित कार्बोहाइड्रेट का निर्माण भी, कार्बोहाइड्रेट का निर्माण golgi body से होता है, golgi body से होता है। ठीक है, गोल्जी इस इन सब चीज़ों को देख लिया हम लोग। अब golgi body कार्य हुए और कई सारी चीज़ों का निर्माण होता है, जैसे कि हेमिसेलुलोज के कोशिका भित्ति में हम कहें हेमिसेलुलोज जो होता है उसका भी निर्माण किससे होता है, golgi body से ही होता है।
तो एक चीज़ हुआ हमारे golgi body के कार्य। तो आज के लिए इतना ही। अब हम लोग देखेंगे कल अगले क्लास में कोई दूसरे कोशिकांग को। तो ठीक है, धन्यवाद। क्लास देखते रहिए और जो भी डाउट हो कमेंट बॉक्स में करते रहिए, आप, आप जवाब पाते रहिए। और टेस्ट सीरीज जो आ रही है उस टेस्ट सीरीज को भी लगाते रहिए, क्योंकि जो कि प्रश्न जो है आपको ये भी तो उतना लाभदायक करेंगे, साथ साथ क्या करें वो भी आपके लिए सहायता करेगी कि ये पता चलेगा कि आज के समय में प्रश्नों का ट्रेंड कैसे चल रहा है, एग्जाम हॉल एग्जाम में कैसी प्रश्न पूछी जा सकती हैं और पूछी जा रही हैं। ठीक है, आज के लिए इतना ही, धन्यवाद।